question number 23 integration by parts of x integration of x sequence square x dx अच्छा आप इसमें हमने देखना है कि इसमें sequence square x की integration हमें पताएगे क्या होती है वो तैन कीपल होती है इसलिए हम इसमें x को u ले ले लेते हैं और sequence square dx को हम dv ले ले लेते हैं कि हमने इसकी integration करनी है अब u को differentiated करेंगे with respect to x तो आएगा du by dx is equal to 1 अब दोनों साइट अगर dx को multiply कर देते हमारे पास du आजाएगा next हमने integration करनी है इसकी दोनों साइट पर तो dv से हमारे पास v आजाएगा और integration of sequence square dx जा हो किसकी पर होती है वो 10x की equality अब v भी हमारे पास आगया u भी हमारे पास और dv भी है काम formula केंदे substitute कर देते है formula हमारे पास से u v minus integration of v du u हमारे पास क्या है x और v हमारे पास क्या है 10x minus integration of v और dx ठीके du की जगा हम क्या पर कर रहे हैं dx अब यह तरह जिदे आ जाएगा minus integration of 10x 10x का हम लिख सकते हैं sin x by cos x हमारे पास एक formula होता है कि अगर आपके पास denominator में function हो ठीके और numerator में उसका derivative हो हम इसको लिखते है natural log of denominator अब यहां पे देखे हमारे पास नीचे क्या है cos x जो कि एक function f of x cos का derivative अगर हम find करें तो किसकी गुलता है minus sin x तो अगर मैं यहां पे minus से multiply और minus माइनस से यहां भी multiply कर दूँ यहां भी multiply कर दूँ तो देखे हैं कि यह function है यह उपर उसका derivative है जिसको मैं लिख सेप्ता हूं natural log of cos x और यह जो minus है और यह minus जब multiply हों गया तो हमारे पास कहा जाएगा plus आ जाएगा और आखर में आप एक c लिखें next में x tan square x dx इसमें भी again u को हमले लेकर x differentiate कर देते हैं with respect to x तो du is equal to dx आ जाएगा और dv को हमले लेकर 10x dx अब दोनों साथ पर हम integrate कर देते हैं तो dv से हमारे पास यह आ जाएगा और 10 square कम formula से लिख सकते हैं कि हमें हमें पता है कि 10 square x plus 1 या equals to यह किसके ही equal होता है यह identity or trigonometric इसके ही equal होता है यह हमें sequence square की integration पता है तो हम इसको 10 को secant में transform कर देते हैं अब sequence square की integration हमें अलोड ही पता है किसके ही equal होती है 10 के और यहां पर बच्छता क्या है 1 1 की integration with respect to x क्या होगी x हमारे पास v भी आ गया u भी आ गया du भी है formula के अंदर put कर दें u v minus integration of v dv तो u की जग़े उसकी value v की जग़े उसकी value यह वाली minus integration of v और du की जग़े उसकी value dx x को इसके साथ multiply किया x को इसके साथ multiply किया x को इसके साथ multiply किया कि minus 10 अब इन्हों को separate अगर हम कर दें minus इसके साथ multiply होगए तो हमारे पास रीचीज़ आ जाएगी और minus इसके साथ multiply होगा ते minus minus plus integration of x dx अब 10 हमने उपर भी किया 10 किसकी को लिख सकते है sin by cos dx और x की integration क्या होगी power rule से power में one add कर देते हैं power में one add कर देते हैं और इसी number से divide कर देते हैं ठीक है यह power rule से हो गया इसमें again हमने वही चीज़ करनी है नीचे function है उपर इसका derivative होना चाहिए तो मैं minus multiply दो दफ़ा कर देता हूँ अब यह function है यह उसका derivative है तो हम इसके लिख सकते है natural log of cause x और यह minus minus क्या बन्जाता है plus और आखर में हम एक c लिख देते हैं तो यह हमारे पास इसका solution हो देता है next जो है वो exponential है x cube e to the power x square इसमें भी देकें यह चीज जो है हमें एक rule पढ़ा वाता अगर e to the power f of x हो और 7 में उसी का derivative multiply हो तो हम इसको लिख सकते हैं e power f of x तो इसको जहन में रखते हैं जहें एक e to the power x square है इसका derivative क्या आना चाहिए यह 2x power का derivative क्या आना चाहिए 2x तो x हमारे पास अवालोड यहाँ इसके अंदर है ठीक है तो इसलिए हम क्या करेंगे इसमें से x निकाल देते हैं अगर हम तो यह आ जाएगा x square into e power x square x dx तो देके इसको हम ले लेते हैं u इसको differentiate करेंगे with respect to x तो यह बन जाएगा 2x dx इस तरफ आगया अब इसको हमने integrate करना है तो dv is equal to x e to the power x square इसकी integration करते हैं यह साथ में dx भी होगा तो यह जाएगा v और x e power x square dx इसके लिए हमने उपर यह rule लिका हुआ है तो अगर आपके पास function हो e power x square है और इसकी power का derivative यहाँ पे हो power का derivative क्या आता है 2x है लेकिन यहाँ पे 2 नहीं है इसलिए हम 2 से multiply कर देते है और बाहर डिवाइड कर देते है यह बाहर वाला exit आ जाजाएगा और inside जो चीज़ बन जाती है यह उपर वाला formula है कि function हमारे पास है e power में और इसका derivative यहाँ पे है तो हम इसके सरफ e power x square ही लिकेंगे यह हमारे पास v आ गया अब formula में substitute कर दें v u minus u v minus v du u हमारे पास है v भी हमारे पास है यहाँ से minus v और u यह टू टू के साथ cancel अगर आप ना भी cancel करें कि हमारे पिल चाहिए होगा तो यह वाला exit आ जाजाएगा minus half को बाहर नकाल देते हैं और इसका positive लिक दिया अब यह वही पुरानी वाली यह वाली चीज़ आ भी है यह आपके पास e की पावर में function है x square और उसके साथ उसका derivative है तो हम सरफ उसी चीज़ को यहाँ लिख देते हैं और यह half exit जाज़ देगा तो यह इसका integration हो जाती है similar question है जिसका हम लिख सकते हैं e to the power यह बलकि इस पास के कर देते हैं x plus 1 whole to the power minus 2 और x e power x dx यहाँ पिर इसको x e power x और इसके साथ dx लिख देते हैं इसको हम u ले लेते हैं इसको differentiate करेंगे by product rule पहले का derivative दूसरा as it is फिर first one as it is दूसरे का derivative इसको e power x का derivative e power x से आता है तो यह हमारे पास ही चीज़ आगी डियॉट पर dx तो जबिए dx दूसरी ज़ट पर चला जाएगा इन दोनों के साथ multiply हो जाएगा दोनों में e power x common है e power x पाहिप ले जी तो यह बन गया हमारे पास du अब db का ले ले लेते हैं one over x plus one whole square dx तो integration करेंगे power rule के मताबिक इसको गर उपर लेके जाएगे तो power negative है जाएगी power rule कहता है कि अगर आपके पास कोई function है जिसकी power में कुछ भी है और इसका derivative साथ multiply होता है तो आप क्या करेंगे power में one add करेंगे और इसी number से divide कर देते हैं तो देखेंगे यह गया है f of x x plus one इसका derivative कहता है one तो कि अलड़ी हाँ पे है तो हम power rule के तहट इसमे power में one add कर देते हैं और इसी number से divide कर देते हैं इसको simplify करेंगे तो यह बन जाएगा minus one और यह भी बन जाएगा minus one तो इसको denominator में लेके आते हैं यह बारा minus यह आ गया और जब इसको denominator में लेके आते हैं तो हमारे पास यह value बन जाते हैं अब next हमने formula केंगे substitute करना u v minus v du u की जगा उसकी value v की जगा उसकी value again v इसके साथ cancel हो जाती है इसको हम simplify करकर लिक देते हैं यह minus और यह minus becomes plus और यहाँ पर हमारे पास सरफ e power x रहा जाता है e power x की integration क्या होती है e power x और हमारे पास स्वार होती है